नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रभजोत, आप देख रहे हैं A2IT YouTube channel. तो स्वागत है आप सभी का विंडोज़ टिप्स एंड ट्रिक्स के एक और नए ट्यूटोरियल में। तो दोस्तों, विंडोज़ में एक डिफेंडिंग सिस्टम होता है जो कि हमारे सिस्टम्स को एंड वायरसेस से प्रोटेक्ट करता है। तो इसके बारे में तो हम सभी जानते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि हमारे ऑपरेटिंग सिस्टम में कुछ ऐसी एग्जीक्यूटेबल कमांड्स भी होती हैं जिसके इस्तेमाल से अगर हमारे सिस्टम में कोई करप्ट फाइल है या फिर हमारे सिस्टम में एरर्स और बग्स आ रहे हैं, हम उन्हें भी मैनुअली फिक्स कर सकते हैं without installation of any application. So चलिए देखते हैं कौन-कौन सी है वो कमांड्स और कैसे हम उन्हें एग्जीक्यूट कर सकते हैं।
इस वीडियो को लाइक करें, लेटेस्ट टेक्निकल वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल A2IT online को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
तो क्लिक कीजिए स्टार्ट मेन्यू पे और यहाँ पे टाइप कीजिए CMD और इसे रन एज एडमिनिस्ट्रेशन की परमिशन के साथ ओपन कर लीजिए। तो दोस्तों, अगर आपको लग रहा है कि आपकी हार्ड डिस्क में कोई करप्ट फाइल अवेलेबल है या फिर आपकी हार्ड डिस्क की जो फाइल्स हैं वो प्रॉपरली एग्जीक्यूट नहीं हो रही, उनके लिए आप सिंपली कमांड लगा सकते हो यहाँ पे चेक डिस्क की, और आपका सिस्टम ऑटोमेटिकली आपके जितने भी पार्टीशंस क्रिएटेड हैं उन सभी को वन बाय वन चेक करेगा और उनमें से जितने भी करप्टेड फाइल्स रहेंगी या फिर अनएग्जीक्यूटेबल फंक्शंस रहेंगे उन्हें ये ऑटोमेटिकली करेक्ट और जो हार्मफुल फाइल्स हैं उन्हें रिमूव कर देगा। और यहाँ पे इसका प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। इसके अलावा अगर आपके ऑपरेटिंग सिस्टम में कोई भी एरर आ रहा है तो उसके लिए आप कमांड यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे सबसे पहले जब आप SFC लिखोगे तो आपको उस कमांड की डिटेल्स मिल जाएंगी और ये पर्टिकुलर फंक्शंस हैं जो आप इस कमांड की हेल्प से यूज़ कर सकते हैं। जैसे सबसे पहला फंक्शन है यहाँ पे स्कैन नाउ का, तो अगर आप अपने सिस्टम को कंप्लीटली स्कैन करना चाहते हो तो आप सिंपली इस कमांड के साथ यहाँ पे ऐड कर सकते हो स्लैश स्कैन नाउ और ये ऑटोमेटिकली आपके सिस्टम की स्कैनिंग स्टार्ट कर देगा और जितने भी उसमें एरर्स या फिर आपके करप्टेड प्रोग्राम्स इंस्टॉल्ड हैं उन सभी को ये फिक्स कर देगा। और यहाँ पे इसने सारी सिस्टम फाइल और प्रोग्राम फाइल्स को स्कैन करके फिक्स कर दिया है। तो इस तरह से आप अपने सिस्टम को चेक कर सकते हैं। अब बात करते हैं प्रोटेक्शन की, तो यहाँ पे आप सिंपल लगा सकते हो इस पर्टिकुलर कमांड से आपके सिस्टम के जितने भी पोर्ट्स अभी अवेलेबल है और वर्किंग स्टेट में वो यहाँ पे सभी शो हो जाएंगे जिनको आप इंटरनेट के थ्रू एक्सेस कर पा रहे हैं। तो अगर आपको लग रहा है कि आपने कोई वेब पेज को ओपन नहीं कर रखा या फिर ये पर्टिकुलर लिंक अनस्पेसिफाइड है तो आप उसे तुरंत ही क्लोज कर दीजिए।
यहाँ पे मुझे मेरे सिस्टम के जितने भी ओपन पोर्ट्स हैं वो सभी यहाँ पे शो हो गए हैं। इनके अलावा अब बात करते हैं कुछ कॉमन कमांड्स की। तो सबसे पहले पिंग कमांड के बारे में तो आप सभी को पता होगा कि पिंग कमांड को हम यूज़ कर सकते हैं अगर हमने किसी भी वेब पेज या किसी नेटवर्क डिवाइस के साथ कनेक्टिविटी चेक कर। जैसे मैं यहाँ पे गूगल के साथ चेक करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ गूगल डॉट कॉम और एंटर करता हूँ और यहाँ पे मुझे गूगल के सर्वर का जो आईपी एड्रेस है वो यहाँ पे रिस्पॉन्स कर रहा है, मतलब कि मेरा सिस्टम सक्सेसफुली इंटरनेट के साथ कनेक्टेड है। तो आपकी पिंग कमांड से चेक कर सकते हो आपकी कनेक्टिविटी सिस्टम की कि आप किस पर्टिकुलर वेबसाइट से कनेक्ट करना चाहते हो और वो साइट आपके सिस्टम में एक्सेसिबल है या नहीं। उसके अलावा अगर आप चेक करना चाहते हो कि उस साइट पे रीच करने के लिए आपका सिस्टम कितना टाइम ले रहा है या फिर अगर आप कोई फाइल अपलोड कर रहे हो उसमें कितना टाइम कंजप्शन हो रही है, तो उसके लिए आप ये वाली कमांड एग्जीक्यूट कर सकते हैं और यहाँ पे मेंशन कर दीजिए वो पर्टिकुलर लोकेशन। जैसे मैं यहाँ पे अब दोबारा से गूगल डॉट कॉम ही टाइप कर देता हूँ और यहाँ पे आपको शो हो जाएगी आपकी डिटेल्स कि कितने टाइम में जो आपका सिस्टम है उस पर्टिकुलर प्लेस पे पहुँच सकता है अपनी डेस्टिनेशन पे और कितने टाइम में ये पैकेट्स को ट्रांसफ़र कर रहा है। और कंट्रोल जेड की हेल्प से आप इस प्रोसेस को यहीं से रोक सकते हैं। तो इसके अलावा एक और कमांड है जिसका नाम है I P config, जिसकी हेल्प से आप अपने सिस्टम के जितने भी पोर्ट्स अवेलेबल हैं उन सभी के ऊपर जो कॉन्फ़िगरेशन हो रखी है वो आप सभी यहाँ पे चेक कर सकते हैं। और अगर आप वर्चुअल पोर्ट्स को भी चेक करना चाहते हैं तो आप सिंपली कॉन्फ़िग के साथ यहाँ पे लगा सकते हैं ऑल। तो आपके सिस्टम में जितने भी पोर्ट्स आपने चाहे रियल टाइम इंस्टॉल कर रखे हैं या फिर आपके सिस्टम के वर्चुअल पोर्ट्स हैं वो अपनी कंप्लीट डिटेल के साथ आपको यहाँ पे शो हो जाएंगे। तो इस तरह से आप अपने सिस्टम को चेक कर सकते हैं और टाइम टू टाइम आपके सिस्टम में जो करप्टेड फाइल्स हैं या फिर एरर फाइल्स हैं आप उन्हें रिमूव कर सकते हैं। तो कमेंट सेक्शन में बताइए कैसा लगा आपको ये वीडियो और इसी तरह के मज़ेदार वीडियोस के लिए बने रहिए A2IT YouTube channel के साथ।